हेलो दोस्तों, मैं डॉक्टर मनीष सर अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आइए दोस्तों देखते हैं अपद्रव्यी अर्धचालक होता क्या है। ध्यान समझिएगा, अपद्रव्यी अर्धचालकExtrinsic semiconductor किसी नज अर्धचालक की चालकता उसके ताप पर निर्भर करती है। जो नज अर्धचालक हैं जिनमें कोई अशुद्धि नहीं मिलाई गई है, उसकी चालकता जो है ताप पर निर्भर करती है, परंतु कमरे के ताप पर इसकी चालकता बहुत कम होती है। निज अर्धचालक की चालकता जो है कमरे के ताप पर कम होती है। जैसे यहाँ देखें ध्यान से, यह निज अर्धचालक का फिगर आप देख रहे हैं। निज अर्धचालक जो है T बराबर जीरो केल्विन पर एक विद्युत रोधी की तरह व्यवहार करता है। ठीक है, कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है चालन बैंड में नहीं है, सब इलेक्ट्रॉन संयुक्ता बैंड में है। लेकिन जब टेम्परेचर जो है ग्रेटर देन जीरो केल्विन होता है तो कुछ इलेक्ट्रॉन जो हैं चालन बैंड से, संयुक्ता बैंड से चालन बैंड में पहुंच जाते हैं और चालन बैंड में होल क्रिएट कर देते हैं। ठीक है, यह कब होता है? जब टेम्परेचर जीरो केल्विन से अधिक होता है। तो आप देख रहे हैं किसी निज अर्धचालक की चालकता जो है उसके ताप पर निर्भर करती है, परंतु कमरे के ताप पर इसकी चालकता बहुत कम होती है। इसी रूप में कोई भी महत्वपूर्ण इलेक्ट्रॉन युक्ति उन अर्धचालकों द्वारा विकसित नहीं की जा सकती है। निज अर्धचालक के द्वारा कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस तैयार नहीं किया जा सकता है, क्योंकि इनकी चालकता बहुत कम होती है। अतः इनकी चालकता में सुधार करना आवश्यक होता है। यह उन अर्धचालकों में अशुद्धियों का उपयोग करके किया जा सकता है। ठीक है, अर्धचालक को कैसे सुधारा जा सकता है, चालकता कैसे बढ़ाया जा सकता है? तो निज अर्धचालकों में अशुद्धियां मिलाकर उसकी चालकता को बढ़ाया जा सकता है। देखें ध्यान से, जब किसी शुद्ध अर्धचालक में कोई उपयुक्त अशुद्धि, जब किसी शुद्ध अर्धचालक में कोई उपयुक्त अशुद्धि अत्यल्प मात्रा में, बहुत कम मात्रा में, जैसे कि कुछ भाग प्रति मिलियन में मिलाई जाती है, पीपीएम में मिलाई जाती है, तो इसकी चालकता कई गुना बढ़ जाती है। तो आप देख रहे हैं कि जो मिलाया जा रहा है अशुद्धि, वह बहुत कम मिलाया जा रहा है, पार्ट पर मिलियन मिलाया जा रहा है, पीपीएम में मिलाया जा रहा है, और उस कम मात्रा में मिलाए जाने के कारण ही चालकता कई गुना बढ़ जाती है।
तो जब किसी शुद्ध अर्धचालक में कोई उपयुक्त अशुद्धि अत्यल्प मात्रा में, जैसे कुछ भाग प्रति मिलियन में मिलाई जाती है, तो उसकी चालकता कई गुना वृद्धि हो जाती है। इस प्रकार के पदार्थ को अपद्रव्यी अर्धचालक अथवा अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। ठीक है, वांछित अशुद्धि को सावधानी पूर्वक मिश्रित करना, वांछित अशुद्धि को सावधानी पूर्वक मिलाना, मिश्रित करना doping, मादन या अपमिश्रण कहलाता है। और अशुद्धि परमाणु अपमिश्रक कहलाते हैं, डोपेंट्स कहलाते हैं। ठीक है, वांछित अशुद्धि को सावधानी पूर्वक मिश्रित करना मादन, doping या अपमिश्रण कहलाता है तथा अशुद्धि परमाणु जो है वह अपमिश्रक, डोपेंट्स कहलाते हैं। ठीक है, इस प्रकार के पदार्थ को मादित अर्धचालक कहते हैं, doped semiconductor कहा जाता है। ठीक है, अपमिश्रक जो डोपेंट्स हैं जिनमें मिलाया जाना है अशुद्धि, अपमिश्रक ऐसा होना चाहिए जो मूल अर्धचालक पदार्थ के जालक को विकृत न करे। जो अपमिश्रक है, जो अशुद्ध परमाणु है जिसको मिलाना है, वो ऐसा होना चाहिए कि जो हमारा मूल अर्धचालक है उसके लैटिस में परिवर्तन न हो, वह डिस्टर्ब न हो। अपमिश्रक ऐसा होना चाहिए जो मूल अर्धचालक पदार्थ के जालक को विकृत न करे। उसे केवल क्रिस्टल में बहुत कम मूल अर्धचालक परमाणुओं स्थितियों को ही घेरना चाहिए, उसके लैटिस को डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। उसको केवल क्रिस्टल में बहुत कम मूल अर्धचालक परमाणुओं स्थितियों को ही घेरना चाहिए। इसे प्राप्त करने के लिए एक आवश्यक शर्त यह है कि अपमिश्रक के अणु जो हैं अर्धचालक पदार्थ के अणु के साइज लगभग समान होनी चाहिए। अपमिश्रक के अणु तथा अर्धचालक पदार्थ के अणुओं की साइज लगभग समान हो, तब जो है जो मूल अर्धचालक है उसके जालक विकृत नहीं होंगे और doping की प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी, चालकता बढ़ जाएगी। चतुर्संयोजकता वाले, जिनकी संयोजकता चार होती है, जैसे सिलिकॉन और जर्मेनियम के मादन के लिए दो प्रकार के अपमिश्रक उपयोग किए जाते हैं। ठीक है, जो चार संयोजकता वाले हैं सिलिकॉन और जर्मेनियम, तो चतुर्संयोजकता वाले, चार संयोजकता वाले सिलिकॉन तथा जर्मेनियम में doping के लिए दो प्रकार के अपमिश्रक उपयोग किए जाते हैं जो लैटिस को डिस्टर्ब नहीं करते हैं। पहला है पांच संयोजकता वाला पंच संयोजक और दूसरा है त्रिसंयोजक। पंच संयोजक अर्थात पांच संयोजकता वाले, जैसे आर्सेनिक, एंटीमनी, फास्फोरस मिला दीजिए, या फिर तीन संयोजकता वाला मिला दीजिए जैसे इंडियम, बोरान, एल्युमिनियम आदि को। तो चतुर्संयोजकता वाले, चार संयोजकता वाले अर्धचालक सिलिकॉन, जर्मेनियम के मादन के लिए, doping के लिए दो प्रकार के डोपेनेंट्स हैं, डोपेंट्स हैं, अपमिश्रक हैं। एक हैं पंच संयोजक और दूसरे हैं त्रिसंयोजक। पांच संयोजकता वाले हैं आर्सेनिक, एंटीमनी, फास्फोरस आदि, और त्रिसंयोजक हैं इंडियम, बोरान, एल्युमिनियम आदि। ठीक है, अब आगे देखें ध्यान से। अब हम यह विवेचना करेंगे कि अपमिश्रण द्वारा जब इनको मिलाते हैं पंच संयोजक और त्रिसंयोजक को, किस प्रकार अर्धचालक में आवेश वाहक की संख्या में परिवर्तन होता है। अपमिश्रण द्वारा किस प्रकार अर्धचालकों के आवेश वाहक की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसके कारण उस अर्धचालक की चालकता परिवर्तित हो जाती है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम आवर्त सारणी के चतुर्थ समूह के सदस्य हैं। सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम जो हैं आवर्त सारणी के चतुर्थ समूह के, चतुर्थ वर्ग के सदस्य हैं, इसलिए हम अपमिश्रण के लिए निकट के अर्थात तीसरे अथवा पांचवें वर्ग के तत्व का चयन यह अपेक्षा करते हुए और सावधानी बरतते हुए करते हैं कि अपमिश्रण किए जाने वाले तत्व के परमाणु का साइज सिलिकॉन अथवा जर्मेनियम परमाणु के साइज के लगभग बराबर है। ठीक है, तभी हम उनको मिलाते हैं उसमें, क्योंकि उनके परमाणु की साइज लगभग बराबर है।
ठीक है, अब जो है रोचक तथ्य है कि doping के लिए, मादन के लिए उपयोग होने वाले त्रिसंयोजक तथा पंच संयोजक तत्व अपमिश्रण के बाद, अपमिश्रण के पश्चात एक दूसरे से पूर्णतः भिन्न प्रकार के दो अर्धचालक पदार्थ का निर्माण करते हैं। doping के बाद, अपमिश्रण के बाद चाहे त्रिसंयोजक मिलाएं चाहे पंच संयोजक मिलाएं, इससे त्रिसंयोजक मिलाने से अलग तरह का अर्धचालक और पंच संयोजक मिलाने से अलग तरह का अर्धचालक का निर्माण होता है। दो तरह के अर्धचालक बनेंगे, एक यन प्रकार का अर्धचालक बनेगा जब पंच संयोजक वाला अपमिश्रण करेंगे, जब त्रिसंयोजक वाला अपमिश्रण करेंगे तो पी टाइप का अर्धचालक बनेगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे दोनों अर्धचालक के बारे में पढ़ा जाएगा। Thank you.